हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं चार स्टॉक के बारे में, जिसमें हमारा मेजर डिस्कशन रहने वाला है HFCL, IRFC और दो स्टॉक जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शंस दिखाते हुए नजर आने वाले हैं, वो भी बहुत ही जल्दी, यानी कि जुलाई के मंथ में ही। तो साथ के साथ अगर आप देखोगे तो HFCL में काफ़ी दिनों से बड़ी तेजी का माहौल बना हुआ है, उसके पीछे का रीज़न जानेंगे और क्या ये सही टाइम है HFCL में इन्वेस्टमेंट करने का। और साथ ही हम बात करेंगे IRFC के बारे में कि क्या इसमें से एग्जिट कर देना चाहिए या फिर अभी भी कोई स्कोप बाकी है। साथ के साथ आप मेरा प्राइवेट Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिस पर मैं आपको डे टू डे टिप्स देता रहता हूं, इंट्राडे टिप्स भी मिलती रहती हैं। साथ के साथ मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक की जो भी मार्केट रिलेटेड न्यूज़ भी है वो भी मैं वहां पे शेयर करता रहता हूं। तो आपकी ट्रेडिंग जर्नी में, इन्वेस्टमेंट जर्नी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है छोटी मोटी टिप्स। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है, जाके आप चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले बात करेंगे HFCL के बारे में। HFCL में आज अगर आप देखोगे तो पाँच परसेंट का अपसाइड मूव आया है। अगर आप देखो तो 65.75 पे यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिली है। अब यहाँ पर रीज़न तो मैं आगे बताने वाला हूँ कि आखिर ऐसे माहौल में जहाँ पे गिरावट का माहौल बना हुआ है तो HFCL में पाँच परसेंट का मूव कैसे आ गया। वहीं अगर हम बात करें तो पिछले पाँच दिनों में उन्नीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। तो आप ये देख पा रहे होगे एवरेज अगर आप निकालोगे तो चार परसेंट के आसपास पर डे का मूवमेंट। साथ ही अगर हम बात करें पास्ट एक मंथ के तो यहाँ पे दस परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं। यानी कि अगर आप देखो तो पूरा महीना ही HFCL के लिए काफ़ी ज़्यादा सही नज़र आ रहा है। यानी कि आज भी पाँच परसेंट का मूवमेंट, पिछले पाँच दिनों में भी उन्नीस बीस परसेंट के रिटर्न, पिछले एक महीने में भी नौ दस परसेंट के रिटर्न्स, तो डेफिनेटली एक अच्छा माहौल बना हुआ है। लेकिन कहानी यहाँ नहीं खत्म होती है। आपको एग्जैक्ट कहानी में बताऊँ तो छः महीने में तेईस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं। अब ये तो छः महीने की बात होगी, ओवरऑल इसमें आपको गिरावट का ही माहौल देखने को मिल रहा है काफ़ी ज़्यादा दिनों से। ये कुछ एक महीना ही है जिसमें आपको पॉजिटिव सिनेरियो देखने को मिला है। पिछले एक साल में साढ़े तेईस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, तो पिछले पाँच साल में अगर आप देखोगे तो साढ़े तीन सौ से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। यानी कि ओवरऑल लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत अच्छा शेयर है, लेकिन एक टाइम पे दो हज़ार रुपये के आसपास ट्रेड करता था और आज मार्केट में सिक्सटी फाइव पर ट्रेड कर रहा है। तो इसके पीछे के भी बहुत सारे रीज़न हैं जो हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पे हम बात करने वाले हैं जो रिसेंटली तेजी आई है उसके पीछे का रीज़न क्या है। तो यहाँ पे आप देखो HFCL gains eight percent on bagging purchase order worth rupees fifty nine crore. यानी कि अगर आप देखोगे तो HFCL को अच्छे खासे मार्केट में ऑर्डर मिल रहे हैं, 59 करोड़ के आपको यहाँ पे ऑर्डर मिलते हुए नजर आ रहे हैं। और साथ ही साथ जैसे कि मैंने आपको बताया भी था कि जो HFCL है वो पूरी तरीके से 5G technology पे काम करते हुए नजर आ रही है, जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव बनते हुए नजर आ रहा है HFCL का। आगे अगर आप इस न्यूज़ को कंटिन्यू करोगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा share of the HFCL surged 8% in the Tuesday early trade after the company received a purchase order of 59 crore from a leading telecom operator. और अगर आप इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देखो the order was received for providing the services to roll out their fibre to the home network, यानी कि FTTH network. तो सिनेरियो एक अच्छे खासे टेलीकॉम ऑपरेटर की तरफ से यहाँ पे ऑर्डर मिलते हुए नजर आए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा माहौल क्रिएट कर रहे हैं HFCL के लिए। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक और न्यूज़ निकल के आई थी जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ बन रही थी टेलीकॉम सेक्टर में, यानी कि अगर आप देखोगे तो अदानी ने भी 5G technology पे काम करना स्टार्ट कर दिया गया है और वो भी टेलीकॉम सेक्टर में एंट्री लेने के लिए पूरी तरीके से रेडी हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे दिलचस्प होगा बहुत ज़्यादा ये देखना कि यहाँ पे अंबानी की तरफ से क्या मूव निकल के आता है, क्योंकि अभी तक तो कंपटीशन उनको इतना मिला नहीं, लेकिन जब अदानी इस टेलीकॉम सेक्टर में एंट्री लेंगे तो डेफिनेटली बहुत ही तगड़ा कंपटीशन मिलने वाला है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो हो सकता है इनको भी ऑर्डर्स दिए गए हों या फिर भी ऐसा भी सिनेरियो बन सकता है। तो ये कुछ सिनेरियो रहा HFCL का जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव बन रहा है। शॉर्ट टर्म के हिसाब से आप इसमें पोजीशन बना सकते हो। बाकी मैंने 5G वाली वीडियो बनाई हुई है, उसमें HFCL के बारे में भी आपको बताया, वहाँ पे आपको और ज़्यादा पता लग जाएगा। अब हम बात करें यहाँ पे IRFC के बारे में, तो IRFC में आज पॉजिटिव माहौल देखने को मिला, 0.25% का, बीस रुपये बीस पैसे पर आपको इसकी क्लोजिंग देखने को मिली, यानी कि कोई बहुत बड़ा मूवमेंट इसमें काफ़ी टाइम से देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो 100% एनालिस्ट रिकमेंड कर रहे हैं कि आपको इस शेयर में पोजीशन अपनी बना लेनी चाहिए, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे ये आगे जाके शायद ही कभी देखने को मिले। लेकिन यहाँ पे चीज़ें बहुत सारी हैं जो कि आपको सोच कर चलनी पड़ेगी। अगर आप लॉन्ग टर्म यानी कि 5 से 10 साल का विजन लेके चल रहे हो तो ही आप इसमें इन्वेस्टमेंट करो। शॉर्ट टर्म के हिसाब से मुझे नहीं लगता है कि हाल फिलहाल कोई बहुत बड़ा मूवमेंट आएगा, क्योंकि यहाँ पे सरकार एक टाइप से रिजिड हो चुकी है, यानी कि जो OFS का हर किसी को जब इशू पता है तो वो ऑब्वियसली उनको भी पता होगा, लेकिन इस चीज़ पर कोई भी फैसला आने को रेडी नहीं हो पा रहा है। और जब तक इस चीज़ पर फैसला नहीं आएगा, ये आपको भी पता है कि IRFC का शेयर मूव नहीं करेगा, क्योंकि जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो बिग इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स हैं, वो इसमें निवेश नहीं करेंगे, क्योंकि सबको ही पता है OFS के बाद थोड़ी बहुत गिरावट तो देखने को मिलेगी, तो वो हायर वैल्यूएशन पे क्यों एंट्री लेंगे। तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें जब हम सबको पता है और सबको पता है तो यहाँ पे कंपनी इस चीज़ पे फैसला क्यों नहीं ले रही है। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो बहुत सारी न्यूज़ निकल के आई भी थी कि इंफ्रा प्रोजेक्ट में बहुत अच्छी खासी ग्रोथ दिखा सकते हैं, उनको बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मिले हैं, साथ ही साथ इन्होंने डाइवर्सिफिकेशन की भी बात करी थी कि केवल रेलवे को छोड़ के अब हम यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ों पर फोकस करने वाले हैं। तो सारी चीज़ें जब अच्छी हैं, बिजनेस ग्रो कर रहा है, तो साथ के साथ स्टॉक को भी तो ग्रो कराना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ पे कंपनी का स्टॉक हमेशा बीस बाईस रुपये के बीच में ही ट्रेड करते हुए नजर आएगा। तो क्या आपको क्या लगता है यहाँ से कि ये जो शेयर है इसमें ओएफएस कब आ सकता है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं अपने दो स्टॉक के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शंस दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे जो सबसे पहला नाम निकल के आता है वो है हीरो मोटो कॉर्प लिमिटेड, यानी कि आपने इस कंपनी का नाम ऑलरेडी सुना ही होगा। रिटर्न्स के मामले में बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव रिटर्न्स इसके नहीं देखने को मिले हैं, लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ पे सिनेरियो देखोगे तो कंपनी एक अच्छी खासी कंपनी नज़र आती है। तो कंपनी यहाँ पे आपको डिविडेंड देने वाली है पैंतीस रुपये पर शेयर का, और यहाँ पे जो डेट निकल के आती है वो सत्ताईस जुलाई, यानी कि इसी मंथ के एंड तक आपको यहाँ पे जो कॉर्पोरेट एक्शन है वो हीरो मोटो कॉर्प की तरफ से देखने को मिलेगा। पैंतीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड, एक डिसेंट यहाँ पे आपको डिविडेंड देखने को मिल रहा है। तो आप अपनी पोजीशन अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे बना सकते हो। अब हम बात करें अपने दूसरे स्टॉक के बारे में तो वो निकल के आता है हार्डविन इंडिया लिमिटेड, ढाई सौ के आसपास शेयर ट्रेड करते हुए नजर आता है। आज इसमें अपर सर्किट लगा और सिनेरियो पिछले एक साल का काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, लेकिन फिर भी ये भी आपको एक टाइप से सर्किट वाला शेयर है, तो रिस्क अपने हिसाब से आप इसमें देख सकते हो। यहाँ पे कंपनी आपको बोनस देने वाली है वन रेशियो टू का, और जो डेट निकल के आती है वो निकल के आती है पच्चीस जुलाई दो हज़ार बाईस। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली ये भी आपको इसी मंथ में कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिल रहा है। ये दो मैंने आपको बताए हैं, दोनों इसी मंथ के एंड तक आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाते हुए नजर आने वाले हैं। तो वीडियो में मैंने आपको चारों स्टॉक के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन दी सारी बता दी है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।